इस वीडियो में जो हम प्रीमियर लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा न्यूकासल यूनाइटेड वर्सेस आर्सेनल के बीच। मैच का वेन्यू होगा न्यूकासल, किक ऑफ होगा रात में 12:30 AM पे। तो दोस्तों आर्सेनल के बारे में आप जानते होंगे, प्रीमियर लीग का ये क्लब एक टॉप क्लब माना जाता है। इस सीजन टाइटल रेस से तो पहली बार हो गया था, लेकिन अभी ना इनका टॉप फोर यानी कि फोर्थ स्पॉट में फिनिश करने का एक बहुत अच्छा इनके पास चांस है। उसके लिए इनको बस इतना करना है कि अपने अगले बचे हुए दोनों मैचेस इनको जीतने हैं। अगर ये अगले अपने बचे हुए दोनों मैचेस जीत जाते हैं तो ये टॉप फोर में फिनिश कर देंगे और टॉटनम फिफ्थ पोजीशन में खिसक जाएगी। क्योंकि आप जानते होंगे जो टॉप फोर टीम्स होती है प्रीमियर लीग में, उनको अगले सीजन उसके यूएफा चैंपियन लीग का स्पॉट मिलता है, डायरेक्ट एंट्री वहाँ पे मिल जाती है। अभी आप देखेंगे टॉटनम फोर्थ में, आर्सेनल फिफ्थ में। टॉटनम के 68 पॉइंट है, आर्सेनल के 66 पॉइंट है। बट टॉटनम ने ना एक मैच ज़्यादा खेला है आर्सेनल से, और टॉटनम ने पिछले मैच में थ्री नील से आर्सेनल को हरा दिया था। इसके बाद ये आर्सेनल से ऊपर निकल गया था। लेकिन अगर अगले दो मैचेस में आर्सेनल किसी एक मैच में भी पॉइंट्स ड्रॉप करता है ना, तो उनके लिए दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि टॉटनम को अपना अगला मैच खेलना है बॉटम प्लेस्ड नॉरिच के साथ, जो कि एक बहुत वीक टीम है और हाई चांसेस है टॉटनम उनको हरा देगा और टॉटनम नॉरिच को हराती है। अगर आर्सेनल अगले दो में किसी एक मैच में पॉइंट्स ड्रॉप करती है तो यहाँ पे टॉटनम क्वालिफाई कर जाएगा चैंपियंस लीग स्पॉट के लिए। तो आज वाला मैच और अगला मैच आर्सेनल के लिए मस्ट विन होने वाला है। फिलहाल फिफ्थ पोजीशन में थर्टी सिक्स में अपने ट्वेंटी वन मैचेस जीते हैं, तीन ड्रॉस बारह लॉसेस हैं, 56 गोल स्कोर किए हैं, 45 कंसीड किए और 66 इनके पॉइंट है। बात करें इनके अपोनेंट न्यूकासल यूनाइटेड की, न्यूकासल फिलहाल फोर्टीन पोजीशन में है। अगर आप प्रीमियर लीग ये सीजन शुरू से फॉलो कर रहे हैं तो आपने देखा होगा पहला हाफ ऑफ द सीजन बिल्कुल अच्छा नहीं जा रहा था न्यूकासल का। बॉटम टू या टू थ्री में ही थी, मतलब सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन, ट्वेंटी ऐसी पोजीशन में थे। लेकिन जनवरी ट्रांसफर विंडो से ना क्या ड्रामेटिक टर्न अराउंड हुआ है, ये आप सबने देखा ही होगा। यही न्यूकासल आज फोर्टीन पोजीशन में सेफ्टी में है, जो उस टाइम में ऐसा लग रहा था कहीं रिलीगेट ना हो जाए, बिकॉज वहां पे इनके फंड आया, न्यू ओनर आया, न्यू मैनेजर आया, बहुत सारी न्यू इन्होंने साइनिंग्स की, जिस वजह से एक टर्न अराउंड हुआ न्यूकासल का। फिलहाल ये टीम फोर्टीन पोजीशन में है, थर्टी सिक्स में अपने ग्यारह मैचेस जीती है, दस ड्रॉस पंद्रह लॉसेस हैं, फोर्टी स्कोर किए हैं, सिक्सटी वन कंसीड किए हैं और फोर्टी थ्री इनके पॉइंट है। अब ना तो यहाँ से रिलीगेशन का खतरा है न्यूकासल का, ना ये बहुत ऊपर यूरोपियन प्लेसेस के लिए फिनिश कर सकते हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग न्यूकासल का सीजन ओवर हो चुका है। ये अब नेक्स्ट सीजन का सोचेंगे जहाँ पे एक बड़ी टीम बिल्ड कर सकते हैं, क्योंकि अब इनके पास अच्छा खासा फंड है। लेकिन यहाँ पे ये टीम जरूर आर्सेनल का गेम बिगाड़ सकती है, बिकॉज लास्ट चार या पाँच मंथ इनके लिए बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव गए हैं, बहुत अच्छा इन्होंने फुटबॉल खेला है। फिलहाल रिसेंट फॉर्म आर्सेनल की ठीक ठाक है, लास्ट तीन में दो मैचेस जीते, two one West Ham, two one Leeds, लेकिन पिछले मैच में थ्री नील से टॉटनम से हार गए। ये भी एक तरीके से मस्ट विन मैच था, बट इस मैच में इन्होंने अर्ली रेड कार्ड खा लिया था, जिसका इनको खामियाजा भुगतना पड़ा।
वहीं बात करें न्यू कासल की रिसेंट फॉर्म की, लास्ट तीन में वो सबसे पहले थ्री नील से उन्होंने नॉरिच को हराया, लेकिन उसके बाद उनको ना दो बहुत टफ अपोनेंट मिल गए। वन नील लिवरपूल से हारे, फाइव नील वो मैन सिटी से हारे। अब लिवरपूल मैन सिटी से हारना कोई खराब बात नहीं है, दोनों वर्ल्ड के टॉप क्लब हैं, लेकिन उससे पहले ना न्यू कासल लगातार आई थिंक चार या पांच मैचेस जीता था। इस सीजन इन दोनों क्लब्स के बीच एक मैच हुआ था, तब टू नील से आर्सेनल ने न्यू कासल को हराया था, साका मार्टिनेली ने स्कोर किया था। लेकिन उस टाइम की न्यू कासल और आज की न्यू कासल में जमीन आसमान का फर्क है। तब न्यू कासल एक बहुत वीक टीम थी, लेकिन जैसी ट्वेंटी ट्वेंटी टू आया है one of the top team में अब काउंट होने लगी है न्यू कासल प्रीमियर लीग के। अब मैं आपको एक मैच फैक्ट बताता हूँ जो कि थोड़ा बहुत हमें आउटकम निकालने में मदद कर सकता है। वो है कि Arsenal haven't kept a clean sheet in last eight Premier League matches. पिछले आठ प्रीमियर लीग मैचेस में आर्सेनल क्लीन शीट नहीं रख पाया। ये फैक्ट बस इसलिए इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे इस फैक्ट को देखते हुए ना आप न्यू कासल के अटैकर्स जरूर टारगेट कर सकते हैं इस मैच के लिए, क्योंकि यहाँ पे भी डिसेंट चांस है कि आर्सेनल क्लीन शीट ना रखे। फिलहाल लॉजिकली देखा जाए इस मैच में आर्सेनल एक फेवरेट टीम होगी, बट न्यू कासल अपने घर में है, अब उनकी स्क्वाड पहले जैसी नहीं रही, काफ़ी अच्छे अच्छे प्लेयर्स आ गए, बहुत अच्छा वो फुटबॉल खेल रहे हैं, श्योरली आर्सेनल को टक्कर दे सकते हैं। अभी के लिए मैं स्मॉल लीग में फेवरेट तो आर्सेनल को करके अपनी टीम बनाऊंगा, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा एडवांटेज भी नहीं दूंगा। आई थिंक मैं स्लाइट फेवरेट ही कहूंगा आर्सेनल को इस मैच के लिए, वो भी बिकॉज इनके लिए एक डू और डाई वाला मैच है, तो इनके प्लेयर्स पूरी तरह से मोटिवेटेड रहेंगे। फिलहाल प्रोबेबल लाइनअप पे हम आते हैं। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ गया मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी फोर हंड्रेड के आसपास सारा चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे, पहले बात करते हैं आर्सेनल की। तो आर्सेनल के लिए टियर्नी और थॉमस पार्टी बाहर है, होल्डिंग जिनको पिछले पिछले मैच में मुझे नहीं लगता कि वो रेड कार्ड डिजर्व करते थे, उनको जल्दी रेड कार्ड मिल गया। और गेब्रियल और वाइट जो इनके दोनों मेन सेंटर बैक है ना, ये भी डाउटफुल है। आई थिंक वाइट तो स्टार्ट कर लेंगे, गेब्रियल बहुत टफ है स्टार्ट करना और होल्डिंग भी सस्पेंडेड है। कहीं ना कहीं सेंटर बैक पोजीशन में आर्सेनल शॉर्ट लग रही है अगर गेब्रियल और वाइट दोनों एक साथ स्टार्ट नहीं करते हैं तो। फिलहाल मेरे अकॉर्डिंग आर्सेनल फेवरेट या स्लाइट फेवरेट होगी। अभी के लिए मैं इनके थोड़े ज़्यादा प्लेयर पिक करूंगा, सिक्स या सेवन प्लेयर में इनके पिक करूंगा स्मॉल लीग में। तो इनकी इलेवन देखते हैं। एरॉन रैम्सडेल इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर होंगे सेड्रिक सुआरेस, अगर गेब्रियल नहीं खेलते तो टोमियासु को ऐसा मेकशिफ्ट सेंटर बैक खेलना पड़ेगा, बेन वाइट और न्यूनो टवारेस। वैसे आपने देखा होगा जब जापानीज नेशनल टीम के मैच होते हैं टोमियासु योशिदा के साथ एज सेंटर बैक पोजीशन में खेलते हैं, तो आई थिंक यहाँ पे ये खेल सकते हैं। फिलहाल अगर ये बैकलाइन रहती है तो मैं तब भी मिनिमम डिफेंडर मतलब मैक्सिमम डिफेंडर में आर्सेनल के भी करूंगा। वैसे तो मुझे लग नहीं रहा दोनों टीम की क्लीन शीट आएगी, बट स्टिल मेरे अकॉर्डिंग मे भी आर्सेनल एक वन नील टाइप की नैरो विक्ट्री प्रोड्यूस कर सकती है। तो अभी मैं इनके ही ज़्यादा डिफेंडर पिक करूंगा। इन चार में मैं मिनिमम तीन तो श्योरली पिक करने वाला हूँ। मे भी आप चार के चार पिक कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे श्योरली एक एक्स्ट्रा टैकल ले आऊँगा बिकॉज आर्सेनल को आज गोल्स की जरूरत है।
क्योंकि उनके लिए एक डू और डाई मैच है। अगर ये बैकलाइन रहती है, मेरी टॉप टू या टॉप थ्री चॉइस रहेंगे White, Tavares and Cedric Soares. Tomiyasu मैं वैसे भी उतना प्रीफर नहीं करता हूँ और अब तो ऐसा सेंटर बैक आ गए जो इनकी नेचुरल पोजीशन नहीं है, तो मैं अभी के लिए इनको इग्नोर कर रहा हूँ, ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ। वाइट गेब्रियल के एब्सेंस में इनके मेन डिफेंडर रहेंगे, डिफेंसिव वाइज अच्छे हैं, हेडर्स में ठीक ठाक हैं। बाकी टवारेस बहुत ज़्यादा अटैक करते हैं इस पोजीशन से, कभी भी एक गोल असिस्ट कर सकते हैं, इस वजह से मैं इनको प्रेफरेंस दे रहा हूँ। सेड्रिक सोरेस ठीक ठाक है, डिफेंसिव ऑफेंसिव वर्क करते हैं। हाँ, अगर गेब्रियल स्टार्ट करते हैं तो आई थिंक मैं वाइट या सेड्रिक सोरेस में किसी एक को ड्रॉप करके श्योरली गेब्रियल को सबसे पहले प्रीफर करूंगा, बिकॉज ये इस टीम के बेस्ट हेडिंग एबिलिटी वाले प्लेयर है और डिफेंसिव वाइज भी है, बेस्ट डिफेंडर है। तो ये मेरे तीन डिफेंडर है अभी के लिए, अगर ये बैकलाइन स्टार्ट करती है। झाका एंड डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे, अभी दोनों को इग्नोर कर रहा हूँ बिकॉज मैं अटैकिंग प्लेयर्स पे ज़्यादा फोकस करने वाला हूँ, इनको आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। साका इस सीजन इनके बेस्ट प्लेयर हैं, आज इनसे बहुत उम्मीद होगी गनर्स फैन को। आप देखेंगे ग्यारह गोल हैं, छह असिस्ट हैं, विदाउट गोल असिस्ट भी डिसेंट पॉइंट दे सकते हैं। तो साका मैं श्योरली पिक करूंगा और अगर लाकाजेत नहीं खेले पेनाल्टीज में भी होंगे तो एक टॉप कैप्टनसी ऑप्शन भी होंगे इस मैच में। मैं ओडीगार्ड को भी श्योरली पिक करूंगा, पिछला मैच आपने देखा होगा विदाउट गोल असिस्ट थर्टी या थर्टी टू पॉइंट इन्होंने दिए थे। बहुत ऑन टारगेट लेते हैं एक तो ये फ्रीक्वेंटली चांसेस क्रिएट करते हैं, थोड़ा बहुत डिफेंसिव वर्क, थोड़े बहुत पासेस करते हैं, साथ में अगर गोल असिस्ट उसमें हो जाता है ना, ये 80-90 पॉइंट दे सकते हैं। तो ओडीगार्ड मेरे अकॉर्डिंग मस्ट पिक रहेंगे, छह गोल और चार असिस्ट हैं। अब तो ये आर्सेनल के कैप्टन भी बन चुके हैं। बाकी आप साका ओडीगार्ड के कैप्टन कॉम्बिनेशन को कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं इन केस अगर आप आर्सेनल बैक कर रहे हैं। मैं अभी के लिए एनकेतिया को भी पिक कर रहा हूँ क्योंकि जब से इनको रेगुलर स्टार्ट मिला इन्होंने अच्छा किया है, ऑल्दो बहुत कंसिस्टेंट नहीं रहे, लेकिन आज गोल की जरूरत है। मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि एनकेटिया आज अच्छा कर सकते हैं, तो अभी के लिए मैं इनके साथ भी जा रहा हूँ। स्मिथ रो प्लेयर बहुत टॉप क्वालिटी है, लेकिन इनको रेगुलर स्टार्ट नहीं मिलता। आज रूमर सारे कि मार्टिनेली के प्लेस में स्टार्ट मिलने वाला है। एक चीज़ है, अगर आप ट्रस्ट कर रहे हैं ना स्मिथ रो पे तभी पिक करना, बिकॉज अगर गोल असिस्ट नहीं आए सिक्सटी सिक्सटी फाइव मिनट के आसपास सब्स्टिट्यूट हो जाएंगे, इनके प्लेस में मार्टिनेली अंदर आ जाएंगे। सेम गोज विद मार्टिनेली, अगर वो स्टार्ट करते हैं गोल असिस्ट नहीं आया वो भी सब्स्टिट्यूट हो जाएंगे। बट मैं फिलहाल स्मिथ रो को लेके भी चल रहा हूँ क्योंकि आज आर्सेनल को गोल्स की जरूरत है, तो मैं इनके अटैकर से अच्छा परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। तो ये आर्सेनल की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। और ये इनके सीजन के स्टेट हैं प्रीमियर लीग के। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर रिमाइंड दिला दूं, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस के लिए आपको जुड़ना है हमारे Telegram Channel से। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी फोर हंड्रेड के आसपास सब सारा चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं न्यू कासल की। फर्नांडिस, हेडन, लुइस, विलक और शेल्वी बाहर हैं। इनकी इलेवन देखते हैं। डुब्रावका इनके गोलकीपर होंगे, अभी मैं इनको पिक करूंगा बिकॉज यहाँ पे आर्सेनल को गोल की जरूरत है, तो मेरे अकॉर्डिंग वो ज़्यादा अटैक करेगी, तो डुब्रावका हमें अच्छे खासे सेविंग पॉइंट इस मैच में दे सकते हैं। चार इनके डिफेंडर है, क्राफ्ट, फेबियन शार, डैन बर्न और मैट टारगेट। अब वैसे ना ट्रिपियर भी यहाँ पे फिट हो गए, अगर क्राफ्ट वाले प्लेस में ट्रिपियर खेलते ना, आंख बंद करके आप उनको पिक कर लेना, बिकॉज वो इस टीम के बेस्ट डिफेंडर है। इंग्लैंड नेशनल टीम में भी खेले हैं, पहले एटलेटिको मैड्रिड और टॉटनम में भी खेले हैं, बहुत टॉप क्वालिटी डिफेंडर है। सारे corner kick, most of the free kick लेंगे, बहुत चांस क्रिएट करते हैं, डिफेंसिव वर्क भी करते हैं। बट फिलहाल मैं अज्यूम कर रहा हूँ शायद वो स्टार्ट ना करें, सब्सिट्यूट फीचर करें। अभी के लिए अगर ये बैकलाइन रहती है, मेरे यहाँ पे नंबर वन चॉइस रहेंगे टारगेट। टारगेट ने लगभग हर मैच में अच्छे खासे डिफेंसिव वर्क दिया है, एक दो मैच छोड़ के, बाकी इनके पास असिस्ट पोटेंशियल भी है। तो अगर ट्रिपियर खेलते तो वो वो नहीं खेले तो मैं टारगेट के साथ जाऊंगा। हो सकता है मैं एक भी डिफेंडर पिक नहीं करूँ, इनके भी ज़्यादा मिडफील्डर और अटैकिंग प्लेयर्स पे फोकस करूँ। बर्न और चार हेडर में अच्छे हैं, वैसे मैं अभी के लिए पिक नहीं कर रहा हूँ। क्राफ्ट ने भी कुछ कुछ मैचेस में अच्छा किया अपनी जगह बचाने के लिए, बट I don't think अगर ट्रिपियर खेलते नहीं है, बेंच में भी होते हैं तो क्राफ्ट सब्सिट्यूट होंगे तभी वो अंदर आएंगे सिक्सटी सेवेंटी मिनट के बाद। मिडफील्ड में लॉन्ग स्टाफ आप इग्नोर कर सकते हैं, डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे, इनसे अच्छे ऑप्शन मिल रहे हैं। गिमारेश, ये बंदा जब से आया ना हर मैच में इन्होंने इंपैक्ट डाला है और इस प्लेयर के अंदर एक्स फैक्टर है, ब्राजीलियन नेशनल टीम में भी खेलता है, बहुत बड़ी साइनिंग है न्यूकासल के लिए, डिफेंसिव वर्क भी करेगा, कभी भी गोल असिस्ट कर सकता है, बहुत ज़्यादा पासेस भी करता है। तो मैं अभी के लिए गुमारेश को सबसे पहले रिकमेंड करूंगा मिडफील्ड सेक्शन में। और जोलिंगटन एक और अच्छा प्लेयर, जब से मिडफील्डर बना है डिफेंसिव पॉइंट भी दे रहा है, जब से पहले फॉरवर्ड हुआ करता था, लेकिन एडी हाउ ने इनको एज अ मिडफील्डर टर्न कर दिया। इसके साथ ही ये गोल स्कोरिंग मतलब गोल असिस्ट करने में भी केपेबल है, क्योंकि ये पहले अटैकर ही हुआ करता था, बॉक्स टू बॉक्स आगे रैंडम गोल्स भी प्रोड्यूस कर सकता है। तो मैं आई थिंक गुमारेस तो मैं मस्ट पिक कह रहा हूँ, बट जोलिंगटन आपके लिए अच्छे खासे ऑप्शन हो सकते हैं। आई थिंक मैं इनमें या टारगेट में किसी एक के साथ जाऊंगा। यहाँ पे आई थिंक मैं शायद जोलिंगटन पे पंट ले सकता हूँ, अभी वैसे फिफ्टी फिफ्टी है, लेकिन शायद मैं ले सकता हूँ। फॉरवर्ड में दो वाइट प्लेयर होंगे, मिकेल अल्मिरोन और यहाँ पे होंगे Allan Saint Maximin. Saint Maximin player के पास बहुत ज़्यादा पेस है, अपने प्ले पेस से किसी भी अपोनेंट को डिस्ट्रॉय कर सकता है काउंटर में, बट ये रिसेंटली ना थोड़ा आउट ऑफ फॉर्म हो गया है। और फॉरवर्ड में मेरे पास इनसे अच्छा ऑप्शन अभी के लिए है विल्सन, तो अभी के लिए मैंने मैक्सिमिन को इग्नोर किया है। आप ग्रैंड लीग में इनको जरूर ट्राई करना, न्यू कासल फेवर या ड्रॉ वाली टीम में। बाकी एल्मिरॉन प्लेयर ठीक ठाक है, मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड है, लेकिन अभी मैं गिमारेश को पिक कर रहा हूँ, तो मैंने अभी के लिए इनको इग्नोर किया और मेरा दूसरा प्लेयर रहेगा जोलिंगटन। अब मैं जाऊंगा कैलम विल्सन के साथ, जो आई थिंक चार या पाँच महीने बाद कम कर रहे हैं। पिछले मैच में थोड़ा सा कैमियो आया था एज अ सब्सिट्यूट, बहुत टॉप क्वालिटी स्ट्राइकर है। अभी भी आप देखिए आर्सेनल का टॉप स्कोरर है छह गोल के साथ, और ये पेनल्टी टेकर भी है, क्योंकि पहले भी ये पेनल्टी लेते थे, तो आई थिंक अब भी ये पेनल्टी लेंगे। और मैं यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आर्सेनल गोल कंसीड कर सकती है, उन्होंने लास्ट आठ मैच से क्लीन शीट नहीं रखी है, तो मैं अभी के लिए विल्सन को यहाँ पे रिकमेंड करूंगा। मतलब मैं अभी के लिए इनको पिक कर रहा हूँ, रिकमेंड तो नहीं। आपको लगता है अगर शोली ये फ्लॉप जाएंगे, क्योंकि विदाउट गोल असिस्ट शायद ये ज़्यादा पॉइंट ना दे, सिंपली इनको हटा के आप टारगेट जोलिंगटन दोनों को पिक कर सकते हैं, या मे बी आप मिडफील्ड में एल्मिरॉन जैसे प्लेयर पे पॉइंट ले सकते हैं। बट फिलहाल मैं जा रहा हूँ विल्सन के साथ, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कहीं ना कहीं एक आध गोल न्यूकासल स्कोर कर सकती है। तो ये न्यूकासल यूनाइटेड की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से भी आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी।
और ये इनके सीजन के स्टेट हैं प्रीमियर लीग के। फिलहाल जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक two one narrow Arsenal victory या एक वन वन ड्रॉ के साथ जा रहा हूँ, बट I think Arsenal को ये मैच निकाल लेना चाहिए, उनके लिए डू और डाई वाला मैच है। हाँ, अगर न्यूकासल जीतती है, सरप्राइज करती है, मेरे को ज़्यादा सरप्राइज नहीं होगा क्योंकि न्यूकासल बहुत अच्छा फुटबॉल आजकल खेल रही है। तो ये मेरी डेमो ऑफ टीम है। गोलकीपर मैंने न्यूकासल के डुबराव का लिए, तीन डिफेंडर अभी के लिए आर्सेनल के टवारेस है, बेन वाइट है, सेड्रिक सोरेस है, साका मेरे कैप्टन है, ओडीगार्ड है, एनकेतिया, और मैंने अभी स्मिथ रो को भी पिक किया बिकॉज मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आर्सेनल अच्छा करेगी अटैकिंग वाइज। यहाँ मैंने गिमारेश लिए हैं, जोलिंगटन है और कैलम विल्सन है। आपको लगता है ट्रिपियर खेलेंगे, मतलब अगर ट्रिपियर आपको दिखते हैं खेलते हुए, सिंपली आप जोलिंगटन हटा के कैरन ट्रिपियर, या आपको लग रहा है विल्सन फ्लॉप होंगे उनके हटा के कैरन ट्रिपियर पिक कर लेना। फिलहाल मैं विल्सन और जोलिंगटन दोनों के साथ गया हूँ। कैप्टनसी मैंने साका को दिया है। अगर आप आर्सेनल को बैक कर रहे हैं, आप एनकेतिया ओडीगार्ड को वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। अगर आपको लग रहा है वन वन टू वन टाइप की स्कोर लाइन होगी, आप मे बी विल्सन को वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। तो फिलहाल ये मेरी डेमो ऑफ टीम थी। जो भी अपडेटेड मेरी फाइनल टीम होगी लाइन अप आने के बाद मैं पोस्ट करूंगा टेलीग्राम चैनल में, लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।